आने वाले 15august को आज़ादी का जश्न तुम मनाओगे, झंडे के रंग में तुम रंग जाओगे। झंडे के रंग में रंग कर तुम सोशल मीडिया पर स्टेटस खूब लगाओगे, अपना फ़र्ज़ निभाओगे, अपने देश प्रेम को दिखाओगे, अपने देश प्रेम को दिखाओगे और छुट्टी का आनंद भी उठाओगे। ऑनलाइन independence day सेल का लुत्फ भी तुम भरपूर उठाओगे और अगले दिन सुबह रूटीन में लग जाओगे और सोचोगे कि हमने देश प्रेम दिखा दिया, अपना फ़र्ज़ निभा दिया। आज कड़वी सच्चाई से अवगत तुम्हें मैं करवाऊंगा और तुम्हारे दिलों में देश प्रेम जगाऊंगा। देश को अगर बदलना है तो प्रण कर लो कि ये वीडियो तुम्हें जन जन तक पहुंचवाना है और मुझे पता है कि तुम ऐसा कर नहीं पाओगे, क्योंकि आज सबको अपना अपना हिसाब देखना है। कुछ को छोड़कर देश की किसको पड़ी है, अपनी जेब तो भरी है। 7 करोड़ लोग tax भरकर पूरे भारत को चलाते हैं। 133 करोड़ भारतीयों को खाना वो खिलवाते हैं, फ्री की स्कीमें वो बंटवाते हैं और बाकी सबको फ्री की रेवड़ियाँ चबवाते हैं। मुझे आज तक ये समझ नहीं आया कि जब सिर्फ 7 करोड़ लोग ही कमाते हैं तो बाकी 133 करोड़ लोग अपना खर्च और शौक़ कैसे पूरा कर पाते हैं। अगर वह वाकई में कुछ नहीं कर पाते हैं तो फिर फ्री की स्कीमों के लुत्फ़ भी क्यों उठाते हैं? या तो वो कुछ करना नहीं चाहते या फिर tax को बचाते हैं। सरकार का ज़्यादा पैसा तो रेवड़ियाँ बांटने में और वोट बैंक को बढ़ाने में निकल जाता है, इसीलिए तो देश विकास की रफ्तार नहीं पकड़ पाता है। और जब tax का पैसा सही जगह नहीं लग पाता है तो आईटीआर भरने वाला व्यक्ति भी निराश हो जाता है। आज़ादी से पहले भी छुआछूत का बोलबाला था और आज भी जाति के नाम पर, धर्म के नाम पर और राज्य के नाम पर देश बढ़ जाता है। कोई आज भी उकसाए जाति और धर्म के नाम पर तो दंगा भड़क जाता है और देश की संपत्ति को छोड़ अपने tax से बनी चीज़ों को नष्ट कर जाते हैं। इतना नासमझ वो बन जाते हैं कि क्या सही है और क्या गलत है, इसका भेद ना वो कर पाते हैं। अपने फ़ायदे के लिए जाति और धर्म पर कुछ लोग बांटते हैं, इसीलिए तो जॉब में और प्रमोशन में रिजर्वेशन को बंद नहीं करवाते हैं। आरक्षण को बंद करवाने के मुद्दे पर वो चुप हो जाते हैं।
इसीलिए तो होनहार स्टूडेंट्स अच्छे मार्क्स लेकर भी पीछे रह जाते हैं और कोटे वाले आगे बढ़ जाते हैं। हमारे देश में हुनर की कदर कम है और जाति और धर्म का मोल ज़्यादा है। इसीलिए तो इंटेलिजेंट लोगों फॉरेन का क्रेज़ कुछ ज़्यादा है। आज़ादी से पहले भी मिलकर हिंसा होती थी बाहर वालों को भगाने में। आज भाई भाई को काटता है जातिवाद और धर्मवाद फैलाने में। गद्दारों की ना तो पहले कमी थी और ना अब कोई कमी है। काम जल्दी करवाने के चक्कर में हम लोग corruption को बढ़ाते हैं, तभी तो लोग सरकारी नौकरी के पीछे पागल हो जाते हैं। corruption से एक महीने में वो इतना कमा लेते हैं जो हम वर्षों में इकट्ठा नहीं कर पाते हैं। तभी तो दीवारों के पीछे, टाइल के नीचे पैसे ये छुपाते हैं और सरकार कुछ भी कर ले, मार्केट से बड़े नोट गायब हो जाते हैं। आज़ादी से पहले भी नारी पर जुल्म होता था और आज की कहानी भी कुछ ऐसी ही जारी है। इसमें समाज के साथ साथ कानून की भी बराबर की भागीदारी है। इसीलिए तो बलात्कारियों और शोषण करने वालों का पलड़ा भारी है। मुफ्तखोरी की आदत बड़ी पुरानी है और जब बिना नौकरी के मिल जाएँ भत्ते तो मेहनत करके क्यों खानी है। जब बिना नौकरी के मिल जाएँ भत्ते तो मेहनत करके क्यों खानी है। जब मैं मुफ्त में मिलता हो खाने पीने का सामान, चाहे बना हो फिर पक्का मकान, तो फिर क्यों कटवाएँ बीपीएल से अपना नाम। मुफ्त की मिलती हो जो बिजली और पानी, वेस्टेज की किसे पड़ी है, क्योंकि सरकारें तो दोनों हाथ से मुफ्त में बांटने में लगी हैं। आज़ादी से पहले भी नरक में हम रहते थे, आज भी कचरे सड़क पर ही फेंका करते हैं। दिला दी जो किसी ने याद तो सुधर जाते हैं, पर कुछ आदतें कभी छूटती नहीं हैं। अगर कचरा ना फेंकें सड़क पर तो बन ना जाए हमारा देश महान और खो ना दे गंदे रहने की पहचान। ऐ मेरे दोस्त, अगर आने वाले समय में तुम्हें दिल से आज़ादी का जश्न मनाना है और एक सच्चे भारतीय तुम्हें कहलाना है तो अपने आसपास का माहौल बदलना होगा। कुछ समय निकालकर लोगों को जागरूक करना होगा। tax की चोरी छोड़ आईटीआर तुम्हें भरवाना होगा ताकि देश विकास की डगर पर चल पड़े।
जाति और धर्म का फासला तुम्हें मिटाना होगा, अपने दिमाग लगाना होगा, किसी के बहकावे में ना आना होगा। नारी को सम्मान दिलाना है तो ऐसा बिल सरकार से बनवाना होगा कि बलात्कार करने वाला जेल नहीं, सीधा सूली पर लटके, ऐसा प्रोविज़न सरकार को लाना होगा। मुफ्तखोरी की आदत से लोगों को हटाना होगा और उन्हें रोजगार दिलाना होगा। कौशल को हमें बढ़ाना है, पर इसका मकसद हरामखोरी से उन्हें बचाना है। भारत को स्वच्छ अगर हमें, हम बनाते हैं, एक तो बीमारी से हम बचते हैं, दूसरा देश का नाम चमकाते हैं। ए दोस्त, इतनी गुजारिश है कि अपनी ज़िंदगी की कीमती लम्हों में कुछ क्षण निकाल कर अपने इस पर अमल ज़रूर करें और एक अच्छे नागरिक बने, तभी पता चलेगा कि आप अपने देश से कितना प्रेम करते हो।